अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब अच्छे होंगे। मैं आ गया हूँ फिर से एक नई video के साथ। ये video उन लोगों के लिए है जो कुवैत में रहते हैं या अभी इंडिया में फंसे हुए हैं, ठीक है। तो ये ऐप है shlonik app के ऊपर, जिस पे आपको login करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मैंने ऑलरेडी बहुत सारा video बना दिया है immune पे और immune app पे और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साइट पे कैसे अपना सर्टिफिकेट अपलोड करते हैं वो, और मोबाइल कुवैत आईडी पे, ठीक है। तो ये सारा काम हो गया होगा। फ़्लाइट जब आप पकड़ोगे कुवैत के लिए, तब उससे 24 घंटा पहले या 48 घंटा पहले कुवैत मुसाफिर पे आप अपना फ़्लाइट डिटेल और नाम जो भी होगा आपका, फ़्लाइट का नंबर, वो सब सारा कुछ डाल दोगे। वो मैंने video ऑलरेडी बना रखा है। ये पूरा का पूरा shlonik app के ऊपर है कि उसको login कैसे करेंगे। तो video पूरा लास्ट तक देखेंगे, इसमें कोई गलती मत करना आप, कोई ओटीपी का गलती मत करना। तो प्लीज़ video पूरा देख ले, फिर उसके बाद login करे आराम से। ओके, मैं ले चलता हूँ आपको अब प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे क्लिक करेंगे, ऊपर आपको सा S H L O N I की शलोनिक एप्लीकेशन, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। अगर आपने डाउनलोड कर रखा है तो ओपन करने का आपको ऑप्शन आएगा। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो फिर पहले आप इंस्टॉल करना, यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा। तो इंस्टॉल करने के बाद जस्ट आप ओपन कर देंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद जो पहला इंटरफेस आएगा ना, वो ये आएगा लैंग्वेज सेलेक्ट करने का, ठीक है। तो हिंदी, इंग्लिश, आप जो भी लैंग्वेज जानते हो वो आप सिलेक्ट कर लोगे। सबसे बेस्ट होता है इंग्लिश, जो कोई दिक्कत नहीं होता है, ठीक है। और कोई भी आप कुवैत का नंबर, इसमें आप इंडिया का भी नंबर डाल सकते हो, ठीक है। तो ऐसा कोई इशू नहीं है कि कुवैत का ही होना चाहिए, आप इंडिया का भी नंबर आराम से डाल के आपका काम चल जाएगा। और इसमें सबसे बड़ी खासियत बात यह है कि इस एक बार login करने के बाद आप दोबारा नंबर चेंज भी कर सकते हो। वो नंबर चेंज कैसे करोगे वो आगे आपको video में पता चल जाएगा। ओके, सबसे पहले आप अपना नंबर डालेंगे, ठीक है। उसके बाद सिविल आईडी नंबर डालेंगे। तीसरे में आपको login करना है। तो फर्स्ट पेज पे आपको यही करना है। जैसे ही आप login करेंगे आप, उसके बाद जो नंबर आपने डाला था उस नंबर पे आपको 4 डिजिट का ओटीपी जाएगा, ठीक है। जैसे मेरा आया हुआ है, मैंने वो डिजिट, वो 4 डिजिट का जो ओटीपी है वो मैंने डाल दिया। अब यहाँ पे आपको login करना है, ठीक है। ये login का जो क्लिक है ना, उस पर login आपको करना है। ओटीपी यहाँ पे डालना है, फिर उसके बाद login करना है। जैसे आप login करेंगे ये सारा इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो सबसे मेन पेज पे आपको आपका नाम, उसके बाद आज कितना केस आया है वो आएगा, ठीक है। उसके बाद टोटल कितना केस है वो आएगा, रिसीव कितना हुआ वो आएगा, डेट कितना हुआ वो आएगा, ठीक है। ये सारा डिटेल आपको आएगा। जैसे कि आपको मेडिकल हेल्प, एम्बुलेंस, उसके बाद बहुत सारा ऐसा न्यूज़ है जैसे वैक्सीन कौन कौन सा अप्रूव्ड है कुवैत के अंदर में, और अगर आप जाने से पहले ट्रैवल जो करते हैं कुवैत के अंदर तो क्या-क्या ज़रूरी है, इस सब टाइप के जितने भी न्यूज़ होते हैं वो यूज़फुल न्यूज़ होता है, वो भी इसके अंदर अपडेट होता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल ऐप है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि आप किसी भी नंबर से अपना सोलंकी ऐप है वो login कर सकते हो और उसके बाद आप चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। तो चलो मैं आपको अब चेंज करके दिखाता हूँ। ओके, यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ये चीज़, ठीक है, इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। जैसे ही वहाँ पे क्लिक करेंगे आपको एक चीज़ दिख रहा होगा, ये वाला, ये वाला जो पेंसिल है, उस पेंसिल पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप नंबर चेंज कर लेंगे और आप अपना लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अब मैं फिर से आ गया हूँ मेन पेज पे। तो अब आपको मालूम चल ही गया कि login kaise करते हैं, नंबर कैसे चेंज कर सकते हैं, लैंग्वेज कैसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब ये आपको नीचे जो ये फार्मेसी जो लिखा हुआ दिख रहा है, इसके अंदर आपको फार्मासिस्ट का नंबर वगैरह होगा, ठीक है। फार्मासिस्ट जो मतलब दवाई दुकानदार या मेडिकल शॉप होते हैं, उन सब टाइप के जो भी हेल्पलाइन नंबर है या इससे आप बात करके आप अपना मेडिसिन वगैरह कुछ भी मंगवा सकते हो। फिर उसके बाद यहाँ पे आते हैं सिम्टम में, ठीक है। सिम्टम के अंदर अगर आपको फीवर है, कुछ भी है, तो आप यहाँ पे टिक मार के और सबमिट कर सकते हो। जैसे ही आप सबमिट करोगे तो उनको पता चल जाएगा कि यहाँ पे आपको फीवर है, ये है, वो है, तो वो खुद आके आपको चेक करेंगे। अगर आपको क्वारंटाइन रहने की ज़रूरत पड़ेगी तो उन लोग खुद आपको बताएंगे, ठीक है। उसके बाद तीसरा सॉरी चौथा है आपको, चौथा है आपको सेंटर। सेंटर के अंदर ये जैसे ही आप क्लिक करोगे सेंटर पे तो आप देखोगे कि यहाँ पे जितने हेल्थ सेंटर है, जहाँ मतलब मान लो अगर आप फाहिल में रहते हो या माबुल्ला में रहते हो या कुवैत के कहीं भी रहते हो, ठीक है, तो वहाँ पे आपका कौन-कौन हॉस्पिटल है, जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल जहाँ पे आपका फ्री में इलाज हो सकता है, उसके लिए ये सारा डिटेल है। उसके बाद जैसे ही आप पाँच पे जाएंगे, पाँच पे आपको लॉ के बारे में दिया हुआ है, ठीक है। अब वो पूरा अरबिक में है, तो भाई मेरे से तो होने से रहा, आप भी अगर देखना चाहो पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, बट ये अपने काम का चीज़ है नहीं, ठीक है। मैंने अपने काम का कुवैत में एंट्री लेने से पहले यहाँ पे login होना चाहिए, वो सब हो गया। यहाँ पे जो न्यूज़ आएगा वो सब पढ़ लेंगे, क्या डेथ हुआ, क्या, आ, क्या कितना केस आया वो सब जान लेंगे। तो ये बहुत यूज़फुल ऐप है आपको सोलंकी ऐप, ठीक है। तो अब ये बताओ कि अगर आपको login करने में कोई इसमें परेशानी हो रहा है तो आप मुझे कमेंट करके बताओ, ठीक है। आपका vaccine certificate MOH पे अप्रूवल हुआ है कि नहीं हुआ है वो बताओ, ठीक है। दूसरा, आपने कब मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के साइट पे अपना सर्टिफिकेट अपलोड किया था वो बताओ, ठीक है। आप किसी भी टाइप का, किसी भी प्रकार का अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है, किसी भी टाइप का आपको प्रॉब्लम हो रहा है login करने में, किसी भी ऐप पे immune हो गया, mobile Kuwait ID हो गया, या फिर आपको सोलंकी ऐप हो गया, किसी भी टाइप का आपको दिक्कत हो रहा है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताएं, मैं आपकी पूरी मदद करूंगा। फिर से मैं मिलता हूं एक नई video के साथ। अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और जहां तक हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हो सकता है आपकी एक video शेयर करने से दूसरे लोगों के पास ये चीज़ पहुंचे और उनकी मदद हो सके। ठीक है, तो मैं मिलता हूं फिर से एक नई video के साथ। मैं हूं अयान और आप देख रहे हैं Kuwait job update. अल्लाह हाफिज़।